एक फिल्म से रातो रात सुपरस्टार बनी थी जया प्रदा, दस रुपए मिली थी फीस हाल ही में एक ट्रेस जया प्रदा अपने बारे में चौकाने वाला खुलासा करने के बाद जबरदस्ट सुर्खियों में आगी उन्होंने बताया है कि दस साल पहले उनकी अश्लील तस्वीरे लीख होने के बाद वे एटनी तूट गई थी कि आत्महत्या करना चाहती थी ये सुनने के बाद हर कोई हैरान है जएया की नीजी लाइफ के बारे में बात करें तो ये किसी फिल्म की कहानी से कम नहीं लगती जएया प्रदाय ट्रेस नहीं बलकि डॉक्टर बनने के सपने देखती थी लेकिन किसमत को कुछ और ही ममजूर था 27 साल की उमर में जएया की मा ने उन्हें पढ़ाई के साथ साथ दांस और म्यूजिक ख्लास में भरती कर दिया था यहां से उनके बलिवृड तक के सफर की शुरूरात हुई थी 14 साल की उम्र में स्टेज पर शांदार डांस करते जया को क्यारिक्टर एक्टर प्रभाकर रेड़ी ने देखा था उन्होंने 1976 में आई फिल्म भूमी कोसम में जया को तीन मिनट के एक गाने के लिए फोरन साइन कर लिया था इस फिल्म के लिए उन्हें 50 के और पर 10 रूपए मिले थे इस डांस के बाद ही उन्हें ताबरतोर फिल्मों के ओफर मिलने लगे और धीरे धीरे वे तेलगूफ फिल्म इंडिस्ट्री की सुपर स्टार बन गी उन्हें कई अवार्ड्स भी मिले उन्होंने 1989 में आई के विश्वनात की फिल्म संगराम से बलिवुड में एंट्री ली थी इस फिल्म के जरिये रातों रातवे बलिवुड की स्टार बन गई थी उन्हें इस फिल्म के लिए फिल्म अथेयर बेस्ट एक ट्रेस का नॉमेनेशन भी मिला था फिर एक के बाद एक कई बड़े एक्टर डायरेक्टर उनके साथ काम करना चाहते थे